वाहिगुजी का खालसा, वाहिगुजी की फते, सादा होंदा दूसरा विशा, ये बड़ा फिलोस्फिकल विशा है, गुनुबानी अनुसार, जीवत मरो, मरो फुन जीवो, इंग्लिश विच असी विशेदा नारख है, कंसेप्ट ओफ डाइंग इन ब्लिस, गुल्या करिये, तिन तरीके दियां मोता समझां, दियाने एक शरीरक मोत है, सब ना मर ना आया, विछोडा सब ना, एक मोत है, जड़ी, जदो मनुख अपने सद गुना तो वंचत हो जाए, ताँ उन्नु कहन देने के आखां जीवा, विशरे मर जाओ, जे परमातमा दा एहसास है, बानी अनुसार, तजीवत हो, जे परमातमा दा एहसास नहीं हो, नहीं है, ताँ फिर मरे गई हो, और एक है के, अपने यहां वाइसेज ने, उस तो मुक्त होना, उसनों डिसिप्लन करना, उदे लिए बड़ा खूबसूरत बानी दा फुरमान है, के मन मारे, जीवत मर जान, के हूजोएवर डिसिप्लन्स इस माइन्ड, विल कम तू नो दा सिक्रेट ओव डेथ इन दिस लाइफ, देखो, जीवन दा लक्षन ग्रोथ है, फिलाव, इसलिए जीवन नो ब्रह्म वी क्या गया है, असी अपने सरीर नो केवल बारतों जान दियां, पहले लेक्चर इच डख सब इस दी गालकार रेशन, पन अपने अंदर होके सरीर नो कदी देख्या नहीं, अपने सरीर रूपी गार्न विच अपने आपनो अंदरों देख्धन दी कोशिश ही नहीं कीती कदी, साधा जीवन प्रती जो अनुभव है, केवल बाहरी है, सरीरक है, इसलिए अनुभव केवल मोत दा अनुभव बान जान दा, ऐसलिए मनुख मोत तों डर्दा है, बगत नाम देव दा बड़ा खूब सूरत शबद है, के मुवे हुए जो मुक्त देओगे, मुक्त न जाने कोईला, के मरं तो बाद मुक्ती, इते हजारा साला तो ही, नरक स्वरग, अगला जनम, पिछला जनम, मरं तो बाद स्वरगां दी ते नरकां दी अगला, ते बगत नाम देव ने तो कहता है, मरं तो बाद मैं मुक्ती देनी है, और जाने कोईला, फिर उनके ने जानना है, मैं नो तो जिन्दे जी मुक्त का रहा हूँ, इस सबजेक्ट आजदा हो है, के साड़ी ये दे, इस सरीर, इसाड़ा अथेंटिंक बिइंग नहीं है, वास्ते जिर ये जीमन मुक्त वाली गाल जेड़ी है, और जेड़ी जीमन मुक्ती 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 है, और जेड बहुत समझें वाल है औरे विशा सबंदत है मैं अकसर एगाल कहना कि the real question is not whether life exists after death एस सुवाल है नहीं है कि मोत तों बाद कोई जिन्दगी है the real question is whether you are alive before death कि मोत तों पहले असी जिन्दगी जी रहे हैं ए जड़ी आज बड़ा वड़ा एक मैंनों लगदा है कि जेरियां चिन्दगाँ असी आम तो उरते है थे तो अड़े ना परगट कर दे हैं ओ चिन्दगाँ सब दूरो सब्जेक्ट ए विशा जीवत मरो मरो फुन जीवो वाला समझांगे को कि अन्देना के अपनी हस्ती मिटा के महक लुटाना जीवत मरो है one who suffers for the sake of principles सिधानता ले अदर्शा ले लोक सेवा ले तो ए जड़ा life changing process अपना अपा मारना दिज़ी गाल है के what you do for yourself dies with you but what you do for others live forever ए बड़ा खुबसूरत विशा है और मैं ड़क साब नो बेंती करांगा के आम तो उरते हैं असी है सब्जेक्ट ड़क साब नो ही कहने है के तुसी करो क्योंकि ये सब्जेक्ट होई कारसेदे जड़ा बानी नो बड़ी गहराई नल समयदावे तो मैं ड़क साब बेंती करांगा के सब्जेक्ट बारे गाल करांगा प्यार सेथ फटे बलाओ वाहिगरुजी का खालसा वाहिगरुजी की शोटी जी ब्रेक तो बाद फिर सारे असी अपना वाने का अगर करिये के ये जीड़ा विशा एक आंत्रिक जीड़ा विशा है बारी समाज़दा वरतारा वो होर चीज है ये अपने आपनों अंद्रों समझना है इसकर के बड़ा गंभीर ते दार्शनिक विशा है ये त्यान दी एकागरता मंगदा है तो इकागरता नाल इसनों थी थोड़ा बहुत जितना को अकल ना समझा जा सकता है उतना को समझान दा जतना करांगे क्योंके वैसे ए अनुपाबदे विशान इनना उते पाशन एक सीमा तक दिता जा सकता है बुद्दी नाले नानों एक सीमा तक ही और वी बहुत छुटे जा दायरे चे समझा जा सकता है इस दा सुआद इस दा अनन्द इस दी असल समझ ओ जड़ी है ओ ते एक्सपिरियंस नाली हो सकती है तो आओ असी यतन करने है जो माराज जी ने बानी चे दस्या ओ दे अनुसार थोड़ा बहुत इस नो जान लिए क्योंके ये विशा हरवा आरे नाने सलेवसे चे पका रख़ा है विशा होर बदल देने ये नहीं बदलदा क्योंके बहुत महत्तव पूर्ण विशा है शब्द जेड़ी पंक्ती जीवत मरो मरो फुन जीवो पुनरपी जन्मना होई एक कबीर साव दी पंक्ती है कबीर जीदक शब्द उदक समंद सलल की साख्या नदी तरंग समावेंगे सुनन हैं सुन मिलेया समदर्सी पावन रूप होई जावेंगे बाहर हम काहे आवेंगे आवन जाना हुकमति से का हुकमें बज्ज समावेंगे एक ते एस पष्ट का लिटी जीदे मरना कोई जनम मरन दा निशेद नहीं है बड़ी ए एह एहम पंक्ती है आमन जाना हुकमति से का क्योंके सारा मुक्ती दा गुर्मत कंसेप्ट इस कली पंक्ती के प्या हुआ है जाए दे नाल कोई होर पंक्ती मिल दी होई ता होदी के प्या है जड़ेन से मुक्तिते गल कर दे है जड़ेन कोई आके विचार बान कोई सादक कोई संत महातमा करते है वो इस तरना दस्त जा के जिमे मनोकृत जनमे इतना कमा है अगा रित Dann घो रहा होना जमन मरा तो मुक्त होना दोबरा जनमना हो जावे महराज ये तुम इस उपदेश कर रहे ने हैं ओ महराज जिड़े एक एन इस देही को सिम्रें देव सो देही हर पजिकी सेव पाई प्रापते मानुख दे हुरिया जिड़े के मानस जन्म दुलंब है होएना बारह बार ओ इस जन्म ते जीवन दा इस तरीके ना निशेद बानी चकरन के साधाय विचार बान जावे कि ए संसार एक नर्क है और एदे तो मुक्त होना जन्म बरन तो मुक्त होना ए तर्मदाव देश है ए बहुत प्रांती है एक गल पहला कहर चुके हैं ए संसार सिखवा से नर्क सबरूप नहीं है दुख सबरूप नहीं है ए सुख में अनंद में बहुत ही बिसमादी संसार निहार ने बनाया है, जिदे किनक देकन के विच रब था नूर वस्दाय है. जिए चारों तरफ रब था नूर वस्दाय हुए। जिए हार काट दे विच सबे राम बोले है। राम भैण है। जिए चारे पासे ब्रह्म होई ते उसनु ब्रह्म freeze बद सूर्त कहे, इसनु बड दात्रिसकार है गुरु साब सच्चे पात्षा महराज ते इस जिरह ए मनुखदी देई है इसनो बहुती उत्तम दरसां देहा देए ते जिरह कभीर साब ने कहता है आमन जाना हुकम तिसे का कि आमने को एक है अचले के जे तूँ एक एंहें कि इस जीवन तो मुक्ति चाहिए दिया है फिर दुवारा है बनदा नव बन जामा मैं केते बानी दे प्रमान देंगा बोरन पाहुझल बहुझल फेरा हो बोरन पाहुझल फेरी त मतलब एनीन गे दौवारा है ज़नम नहुं को ते एवे माराच जी एक कवरी माया मोच कड़ी आज कीज़े फेर ना पह जाँ भाग तेस ना सुट्टी हो जे देच माया मोच कड़ी अ कर्पा कीज़े जे ते होन एक किरपा बनाई रख यो जे दवारा इदे विच नान झिगा यह पाव है बहुर ना पाउजल फेरा दा जिर असी पाव करने हो तो इस सिद्धा सिद्धा रबदा निशेद मनुखा जन्मदा तरे सकार और गुर्मत उत्ते एक बड़ा प्रशन चिन लगा उनमली कर ला है फिर यह सारा सिद्धा आती सानु बदलना पाएगा मानुष जन्म दुलंब है पंक्तियां तर फिर नदा को मतलबी नहीं रहे जन्दा इस देही को सिम्रे देव सो देही इस तर्ती में तेरी सिकदारी अबर जोन तेरी पर नहारी एड़े वड़े बार्शाहा दा जेड़ा जन्म परमेशन दिता है उस बार्शाहता से रवन बख्षी बार्शाहता तर इसकार करिये तो मैं समझना है बहुत बड़ी मानमुखता है रव दे खुकम निष्यद है कवीर सहब कहें दो किया मैं जिस मुक्ति गाल करांगा जयसी मरन धी गाल करांगा उस मरन मुपैला समझ लेओ जराह estarh इसीसमिज़ाते कि मैं गल करनी मुक्ति दी है चेंज़ लभू जिससरे तुसी मरन ते जीवन समझ देहा flexible कर दो नए समीधा हूए हूओ जाना हुकम तिसया कहा हूँ यात्य जाना ज हम湃 चले जाना जम पीजाना बानी एक गल समझ लिए बानी जमन मनने नहीं मन दी बानी ते कहीं दिये आउन जान है आउन जाने के खेल बनाया कोई अथे मौतमात है यह नहीं बंदा रभ पेज जाया ते संसार आजाना परमातमा नहीं चेड रचार रखे शाड़े अनन्द माननवासे नहीं मान सकते तो परमातमा नहीं होन तू आजा मेरे को फिर तैनों केसे नमे रोल्च पेज जेड़े रोल्चों पेज़े और रोल अगला चंगा मिले यह दे बात से सारा सी मनुखा वाला विवहार ताहां के अग्वों ए नहीं होवे के तूह मनुखा वाली जनम वाली खेड विगारी यह तूह खेड आनी चंगी इतना उन तो यह बंदे लायक ने विचाल कोई गदा बन जा कोई होर पशुपंची बन जा को स्थिती ना आवे इस तो अग्गे जनम प्रापत होवे जिते आज खरोतना चंगा यह ना उस तो दस गुना चंगा यह लेके संसार वेच आमा तो यह कुझaws ना अक सचे पात्सा महराजी बंकर्वां अनौसरन कार दे कुझाना आमन जाना छुक्म ग Hawkman हुआ नहीं समझे यह सोड़किया। अजिना लोका ने σταते हती brushed के रवदा-निशेद खरके यह भी-डियू हो सकते स्वैति देखने योग ने यूग्षा बड़ि प्राप्ति नहीं होई बलके होया ए परवर्ती काल वेच जेड़ा योगी सी ओकामी हो गया शाकत मत पैदा हो गया उन्हें क्या काम दा त्याग एमें की तासी हुन्हें काम पोग लागा है ते काम एक तर्म बन गया जेदे कार्म जेड़ेने तुसी शेविलेंग जेड़ेने मंदरा जेड़ेने सापत हो गया म कम एक तरम बन गया, योगी ने माश मच्छी मदिरा मुदरा मेथुन, पंजमकार जिसने नाप गे वो योगी नी हो सकता ह। क्यों क्योंकि रबने हुकम नहीं समझाा निसी जिव उस दे पूरवज j Livesay ने रभ दा हुकम समझ के इस मानवनवन जनवनदी कदर कीथी हंदी मानवनन जीवननयों स्वाहंधा यहतन कीता हंद। मानवता दी सेवा कीती हंदी तो निश्चित तौरते एस मास मच्छी मद्रा मुद्रा वारे तर्म में चुना निगता है कभीर साब जरे ने वो सानु ए समझांदे ने हुकमे बुझ समावेंगे जब चुके पंच तातू की रचना ऐसे पर्म चुकावेंगे जब चुके पंच तातू की रचना ऐसे पंच ताता ऐसे कर्म कमावेंगे कर्म तो पजना नहीं है जे स्वेच परमेशर ने प्रविर्त करेता है उस कर्म नू अच्छी तरह हो ड्यूटी निबावांगे केंदे एस तरीके नालसी जड़ा है साधना साधी एस तरीके दी होड़ी है और हर जी किरपा करे जो अपनी तो गुर्के शब्द समावेंगे जीवत मरो मरो फुन जीवो उन रपी जन्मना होई कौकवीर जो नाम समाने सुन रहा लिवस होई उन केंदे वो सुर्थ जड़ी पठके नाओ क्यों प्राफ्त हुन दी है उन केंदे जीवत मरो मरो फुन जीवो एक वरी जीवत हो जीवत हो जीवत हो जाओ फिर केंदे पुन रपी जन्मना होई होने एदा मतलब ए नहीं कहन रखना कि फिर तो आनों दुबारा जन्मनी प्राफ्त होगा क्योंकि एदा निशेद एदा सपश्टी करन पहले ही आ चुक है आवन जाना हो कुमति सैका पुन रपी जन्मना मतलब है फिर तुसी पाप दे कर फिर तुसी माया दे कर फिर इंद्रिया दी वासना दे कर जन्मनी लवोगे दोबारा इस पंक्तियां बहुत कीमति हैं कि कि में जीवन दा धर्शन कभीर साव ने बंद के रख जीता है सिशावत देविच वो कहन दे कि कोई मुक्ति ले लोड़नी है कोई तो हनु धर पठकंदी लोड़नी है कोई जन्म में चाहून तो डर नहीं होना चाहिए यह थे सानु की समझाया जानता है ओ उल्टा लटके माता दे पेट ते विचे तु हो जाएगा ओ हो जाएगा नर्का में जामेंगा यह सारे मन दे विकार जरे लोका ने तरमदे नाते पैदा कर रखे सन गुरू साब ने इननों तोड़ दिता है ओ केंदे ए जन्म बड़ा कीमती है और इस जन्म दे विचे एक कोई सिख्या लेनी है जीवन दे आं मरना है और उस मौत विचे जिड़ा जीवन मिलना है ओ जीवन ऐसा जिड जीवन देख्या जट कर रहा है इसकर के मनुखने अपनी जिंदगी प्यारी लग दिए ना एक कीडी नूं एक मक्षी नूं एक मच्छर नूं हर चीज नूं अपना जीवन बहुत प्यारा लगदा है और अबधी खेडी ऐसी है उन्हु लगदा है मेरे वर का कोई है यह जे उन्हों ए ऐसास होवे के नहीं मेरे ना वो जीवन चंगा तो निश्चित तोर ते ओ जोनी खत्म हो जावे ओ हर जोनी सर्वाइव इस गलते कर दिये के साड़े बर्गा जीवन के से कौल नहीं है तो गुरु साथ सचे पात्षा महराज हजूर जी जी लेने जिवन की चाड़ आस हो सबना की रेन्खा तो आओ हमारे पास बड़ी बड़ा पाप पूर्थ श्रोक है पहला मरन कबूल कहेंदे के पहला सब तो पहला माउत नू प्रवाण कर ले है मौत नू कबूल कर ला है पहला मरन कबूल जीवन असी ते सोचनेया ना मरन कबूल दा इनना ही भी हत्यार चुक दुश्मन लाड़ तो बस ए ससबंद विच असी दूजिया नू ड्रानमा से स्लोक पड़ दिया विच उसी वेखो साथ ना टकला हो गिरे साथ को ज़िए बाणी विच आ कुछ लिखिया है या या बाणी इज लिखिया नहीं होया है ये थे पहला मरन कबूल केवल शस्तर दी गल नहीं है शस्तर तन सिर्फ समाज विच न्याय बहाल करन वास्ते है वोदा होर ना सत्ता प्राप्त करनी ना पुमी प्राप्त करने ना तन प्राप्त करना इरे वासे संघर्ष नहीं है संघर्ष तर्मी व्यक्तिता केवल इस वासे हुंदा है कि ज़नों मनुख अमानव बन जावे उसनों अमानवी कर्म तो रोक्या ना जा सके होर ही ले वसीले नाल तो उस विले शस्तर नाल उसनों रोकना पेंदा है शस्तर में इस गर्षिदा कीवल इतना अर्थ है तो पहला मरन कबूल जीवन की छड आस जीवन की छड आस ता मतलब ए नहीं कि जीवन नल सने ना कर बलके इदा मतलब ए भे जीवन दियां जेडियां लाल सामा हन। जेडियां चुठियां तु आशामा रखियां हुए ने चाड़ दे आई मरने। पहला मरन कबोल जीवन की छड़ास। मरन परवान होएगा किमें, मौत किमें परवान करेंगा तु। जे तू जीवन्तियां लालसामा तु टुट जमेगा। जीवन्तियां लालसामा करके तू मौत तू । ढर्तके तू तू मौत तू अिलागा। तू लेता जीवन्तियां लालसामा मुक्रियन के जीवन की छड आश। हो सबन्हा क Changing Ka , तू आओ हुमारे पास। सारे अंदा सेवदार बन जा, प्रमेशर जी कहें देने सारें अंदा सेवक बन, फिर तु मेरे कोल बाड़े राम ना लामेंगा ना तेनो मौत मरना पावेगा, ना जीवन च मरना पाएगा, ते श्रीरक मौत भी जडिया है वो तेनम समझ आजाएगी कि ए कोई मौत नहीं है जिस कार्तों आयां उस निजकर विच परतनाई है बस एवल इतनी को खेड है तो जिड़ा मौत ता पै है वो किस तरीके नाल उता रहे है हुन इस एकले स्लोक देविच एदासिता पहली गलते एदासिती के मौत पे अनक लग दिया दूजी गल के मौत नूँ परवान करना है मौत ता पै कि में खत्म होएगा केंदे आ तू लाल सावाँ शार दे मौत ता पै खत्म होज़ने जेड़ा मौत दा कष्ट मौत दुख जेड़ा मैसूस हुनदा है हर जीवन वो सिर्फ इस करकिया है जगतनाल अटेच्मेंट है जगतनाल अटेच्मेंट क्यों है क्यों कि एत्त हों बड़ी सारी खुरा के जेड़ी मनोख नुच्चा नहीं ले जाने जीवन नूच्चा नहीं ले जाने ओ इंद्रियां ग्रैन कर दिया ने आदा रतुडना गासरों और सब्सक्रांता के ज़िखे मvelmente ये कदाउने है का मरत करने है प्रशार तेल है। Cities to meet the swirlies, theधs आउना मैंवेब्स सकत्राइन लहाँ आओ आँ, ि मुन्हइन सब्सक्राइए जड़ उनन्हें दो ठना लित जाए संब्सक्राइए निखुन करके जटा है ओर तोनों मुख्ट निकिया जाशता है ते एजड़े बंदन लाल सामादेने जी चार देविगा ता निस्चे तर ते ओज जविब्धाई जड़ा है मरनवाली स्थीटि पहुंचेगा पर फेर जदों उस स्थीटि पहुंचेगा ज़िब्धा अमारन चोटी-चोटी गल्धे मैं अभइमान करना अश करणके दूजह ने टक्राहूंदा प्रंथू जे सेवक बन्दा कदों होएगा ज़ों अपना अभीमान मार लएगा ज़ों अपना अभइमान मार लागा फिर उसेवक होजगा फिर उनुंको परवाई नहीं है ओ अपना अभि कर लेनी है अपने अपनों खतम करना सिर्फ मनुखता दा सेवादार बंचैना कि मैनुता रबने प्या मानुखता दी सेवा ली पे जङा मुनुखता दी सेवा करनी है इस करके मुझे दा मिठत नीवी नान का गोनी चंग्याईया तत वाले मार्गते चलना जड़ा है ए जीवन्देयां मरना है तो गुरु साहब सचे पातशा महराज जी ने बहुत सारियां पंक्तियां इस पावदियां जीवत मरना तारेतर ना जय जगदीश परमगर्सर ना इसे तरह जीवत मरना सब को कहें जीवन्द मुक्ति क्यों होए पैका संज्व जोकरे दारूपा लए उन एदे वेची कि एक जीवत मरना सब को कहें यह दा मतलब कि एक कंसेप्ट ते बड़ा व्यापक सी क्योंकि जरे सारे तर्मने शायद तर्मते रभप्रती बहुती निष्ठा लोकां दी जड़ी है ओ मौत दे पैकर के है ते माप पुरुख जरे सारे ने सारे तर्मादे ने ओ मौत दर्थों बं नदी बानी दाव नदी परिवचना दा फोकस ओदे उत्या है के मौत तो कि में मुक्तों हैंगा यह अपने अपने तरीकिर किसे ने कर ले किसे ने स्वर्ग लोक बना लिया कि ओदे विचकी में जाया जा सकता है किसे ने नर्क ते जिड़े बहिष्ट अपना बहिष्ट ज जिड़ी है जन्नत ते अपना दोजख बना लिया ते किसे ने उसनों जिड़े अनीश्वरवाति सहनों ना दर आपको जाना नहीं से उनने मौक्ष बना लिया उनने मौक्ष है असल सिधात मौक्ष दा पिछे जैंग पेपर कोई पढ़ ना का सी यूनिवरस्ती दाई पहल तर्म जिड़े ने ओ मौक्ष केंद्रित ने मैं के तेरी पहली लाइनी गलता है हां मौक्ष केंद्रित नहीं हैं सारे तर्म मौक्ष केंद्रित केवल ओ तर्म ने जिड़े अनीश्वरवातिये जिड़े मौक्ष दे मुक्ती शब्द है ए अनीश्वरवातियां तो आया है यह दी कोई लोडनी सी वेधन, आश्यावादी लोग तेरे ने हुजी मुक्ती चोंते ही नहीं है, किसे आश्यावादी तर्म चे हुजी मुक्ती नहीं है, आश्यावादी तर्म मोक्ष की, वो ते कहेगा मैं प्रमात्वान मिलना है, वो कहेगा कभी जेरे सतना दी पंक्ती ब वो भी कहनता है कि मर गया है फिर मुक्तिकादी चाहिए दिया है तो ओहो जी मोक्ष ओहो जी सालवेशन हो दा कंसेप्ट इश्वरवादी तर्माच नहीं इश्वरवादी तर्माच इसलाम में अल्ला दे दरबार चे पहुंचना है और सिखी वेच जड़ा है परमातमा नाल अब पेड़ता प्राफद करनी है इति रह के इति रह के परमातमत रूत में नाल जिघा उसने सानु बना को आई यह बंदा बना चाहिए तो बद्णा में यह साधी मोक्ष दे प्रबू दिचलिया है यह सांसे स्वार गया है यह साधी यह सांसे जन्दाओे जन्नत है तो च ते निवेदन कर दिया सी कि कह जियूंदे मरना घृंदे मरना करना कि दी चर्चाब देरे लोग यृर चर्चाब थेरे लोग कर दियुक है सब करना जियूंदे अमरना हिंदुस्तान जेए सुन्य आस एसा आख three को जिँदेंना किस ने समीदा है वह समीद्धाए संसार खराब है कारछा दियो जंग्लां में चलेजो समाद्य लाओ तै दुनिया तो बिल्कुल निर्लेप हो जाओ पर जिँद्या मरना ए रस्ता वंगा नगत इसे जेडे होर लोख ने उन्हाने अपने अपने तंग नाल उन्हादा जिऊंद्या मरना एक है के संसादे विचे विचे वहार अच्छा हुए ते स्वर्ग दी प्राफ्ती हो जब गुरु साब जी ने एक नवेकला मार्ग जिड़ा है वो जिऊंद्या मरना डिफाइन कर देता ह है अपनी बाइच और एस बंद विच जेडियां पंक्तियां गुरु अंगदे माहराज सचे पात्षादियां ने ओ बहुत महत्तपूर ने स्लोक है उन्हादा अक्षी बाज़ों विखना विन करना सुनना बंधा मौते बंधन च क्यों है पहला गालस ही कीती है अक्खानू रूप दा रास है कन्ना नू निंद्या चुगली सुन दा रास लग गया हुआ है तिखो ना किते बानी सुननी हो यह मानी लग दा जी गुरुदवारे बैठांगे नीदावन लग जन दी है त्यान कोई नहीं हुंदा और साच एवे के आइना जोर लगा के पढ़न वाले हुंदा त्यान कोद्या वाले लगा के माहिक पामे ओ पूरा यतना कर रहे है कि म currently करना रान्त मुददा त्यान कोई नहीं हो임 परन्तु श्रीर जड़ा है, श्रीर कार्म एक ओ करी जा रहा है, क्योंकि छे किते कोई आके कीर्टन तो उठते हैं सार मारी जी गल सुना दे जिदा उदे न विरोध हो वे के उदाल पठा बैगे है, ते फेर तुसी देखो कितने त्याननाल ओदे, अंतरात में तक को गल पहुआ है क्योंकि दिद्धी ते मन्त त्रिफ्थ हो जन दा है, बहुआ बाग हो जन दा है, क्या बाश हो नहीं है। एक रस लगया हो एक कर्णान तो जीब नू रस जड़ा है, ओपदार ठाथ जड़ा ते मनननन दा बोलननन दाय और निंदीय चुगली कर्ण दा जीब नो रस लग गया है इसी तरह चमरीद रस है तो इसी तरह आंदा ज़रा है वो सी रूप रास रूप रास गंद गंद जड़े नक सुगंद ची जजड़ियान नहीं ओचंगियान लग दियाने पी छेपट कदा रहें दैमान देखने न सी 5.5 दे सेंट कर ले आके रखने इस iTena करके लिड़े की रासा है तो ए नाकणू ?, रास लग गया है, रूप रासजा गंध सपरश ह Days सपर्ष जितों काम पैदा होंदा है, सपर्ष ते शबद, शबदा रास केड़ा है, शबदा रास ता बानी दा रास वे बानी मी शबद है, इते शबद रास ओई निंद्या चुगली आदीदा रास लग गया है। इदर नू इंद्रियां खिचियां गियाने, जैसे करके बंदा चुठे जीवन दी आस वे जीवन दे, ओ मौत नू जीवन समझ रहे है, जीवन की सी? जीवन ता एसी कि नेतना देना प्रमात्वन वेह दा, जीवन ता एसी कन्ना राई चंगे बचन सुन्दा, चंगे बचन जीवन दे चुगली सुन्दा रास प्या हुआ है, जेकर चुगली सुन्दा रास हाट जावे, ता निश्चे तार तो कोई अल्ला कोई वाईगरू कोई, कोई राम कोई, कोई गौड कोई, कद ये भी भुरा नीक करना नो लग सकता, जेकर निंद्या दा रास ना होवे, ज जेड़ा सी, ए साड़ा पेखी जीवन है, के वाईगरू ता मैनू चंगा लगता है, गोबिन राम जेड़ा है, ये हिंदू आदे नाम ने, और गौड ता ये इस्वाई केंदे ने, ये ता कोई मतल भी कोई ने, फजूल जय शवद है, तो एक क्यों है, इस करके, के एक कन जेड़े ने, ए चुठे रास वेच लीन हो गयने, ते एननू जेड़ी है, एननू दूजे तर मादे नाम चुठे लगदे ने, तो इस करके, माराज सचे पाद्शा शरी जूल जेड़े ने, हो कह रहे ने, के बंदा जेड़ा है, एना दा खुलाम है, काम दा खुलाम है, जेड़े चसक यह घुलाम है, ले जीड़ा चसका जेड़ा है, कारलया तांकी हो गया, जीड़ा जीड़ा चसका उत्खे खराब है, जेड़ा गुरु साब बार्णी मिच, मार्ज की वार वेच, गुरु नानक देव सत्यपाद्शा आ कहें जे रत्पी में मान सा, तेन क्यो दोजियां दी कमाई किर्थ खो के ठगी करके भेई मानी करके खा रहे नहीं। ओ जडी हराम बस्तू है उसनों बंदजड़ा है ओ जड़ों एक खास करके तरमी बना लएके एत तरम हैं। तां उस विले ओ जड़ा है उदा मानक दे पुटर नहीं हो सकता है। इस जीव दूम जे मैं अपनी नेक कमाई करके अपनी नेक कमाई नहाल मैं वदिया वदिया पदार्थ खांदा हां तां कोई गुरबाणी विचे मनना नहीं है। गुरबाणी ता कहन दी खावो खर्चो राल मिल पाई। तोटी नाव भद दो जाई। भाई बख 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 पदार्थ खाओ ना। खेडी रोक है। कोई सन्यासियां सन्यासियां वदा थोड़ा है। यह तां गुर्शिखां की पोख साब गई तेन पिछे हो रखायक नेरी वड़ा रस्ता है। इसी ते महाराज जी ने पोख मिटाई हुई अपने प्यारयां दी। इस कारके कोई चंगे बस्तर पैनन ते, चंगे कर वेच रहन ते, चंगी स्वारी रखन ते, चंगे प्रदार्थ खान ते, गुर्मत वेच मनाई नहीं है। जेड़ी मनाई है, ओ एवे के अपने जीव देश वादा वास से, अपने चसके वास से, मैं अगर किसी दा हक मार दा, ते ओस चीज दी मनाई है। तो सत्गुर्व सचे पात्षा महराज, थोड़ा दे कंप्यूटर के पिछे हो गया सी। तो एड़ा इंद्रियां दा राषह है। जिड़े 5 साधियां इंद्रियांं ने, उनने पांज विशा ने… विशा आपने आप वेच खराब जीज रही है, बहलेते असी बहलेते हैं समझे लेनी चाहिए। पंज विशा केड़े पंज इंद्रियां केडियां ने उसादे अखा नककन जीब चमड़ी आदी जिने ने ये पंज इंद्रियां ने, five senses इना दे जडे विशा ने रूप, रास, गंप, सपरश ते शबत ये पंज विशा ने, पंज विशा अपने आपचे खराब ने, क्यों कि रूप वेखना खराब नहीं, पर दुझे रूप ते एट्रेक्ट होना खराब है, उसनों रबदी सुंदर्ता करके वेखना, सब पसे रबदी व्यूटी वेखनी, वो सुंदर्ता जेसदी है, उद्र नो त्यान कोई नहीं ता की होया, ये विकार हो गया, जेड़ा विशा और भानीी मी सुना, प्रमातमान दियन गरणा मी सुना, प्रांट तु और अच्रियां उस्वाू जेड़ियां समाज मेरे लजाँ सकना, चैहिरा बोजा सब्सक्ता चिक्रायां कि वेखन बोजां ऍर नहीं सुनलों से था हैे वागलिय वाइबक लोजा सुनलों सुनलों, ग कोई भी वी विशय अपने आप वेचे खराब नहीं, जदों तक ओदे पिछे चित जड़ा है वो खराब नहीं। जदुछे kharab हो जन्द आ, वस्ववडर जिए ए विशय ने, ए विकार बन जन्दे ने तै जदुब विकार शाब्ली अ सथानर प्राप्त कर लेया है〜 तो उस वे फिर ओ जीवनन विकार देनै। विकार जीवनन विकार देना है तो गुरु अंगर देव सत्य पात्षा महराजरी ने ओ जीवत मरन नू परिभाश्चत कर देने केंदे अखी बाजों विखना विन कन्ना सुनना अख्खा तो बिना विख्या जाए अख्खा तो बिना विख्या जाए इता पाव की है अख्खा तो बिना विख्ण दा पाव है अख्खा दी जेडी विकार में ही रुची बनी है इनू रोक के फिर संसार विख्या जाए आजे कि, पर कुछ किते ही नजर नहीं हुंता, किससे रभ कित धयांग कित धया ? को मैंतने रगूसी में में हमेदे को घुंत साथ के लागूस के भात рист cau't ever…. ये रजह साथ के लिवगा। क manufacturing हो जिद जह जह धिमांत है ? किसे पासे वह धाया जया आए रभ कित है कि अइन ना रभ जड़ा चारे पासे विश्वरया है बंदा केंदे रभ किति है कोई रभाधी गल करेगा उत्ते ने वेखेगा भी किती उत्ते बेठा होना क्योंकि वैसे हो दी पावना भी उच्चा है इसकर के थले नहीं वेख़ा है मान चेटे सतकार है पर आंट उत्ते व वो पुछे ते उत्ते किते नहीं। गुरुनान्ग देव जी नहीं ते सिद्धा इस कह से जान जान दिखें ता जिद्धर वेखेंगा उद्धर परमातमा ही परमातमा है। पर किते भी नजर नहीं आउंदा, ये दा कारण की है, ये दा कारण सिर्फ ए है, कि अख्छां दे विच विकार वस गया है, जदो ओ वस जाएगा, तो ये समझ लो बंदा अंदा हो गया, जड़ा बानी दे विच अन्ना क्या है, अंदे ए ना खिये, जिन मुखलो ए ना ये इनान का खसुम नो कुथे जाए, जिनना नुराब चारे पासे नहीं देशता, वो अन्य ने, असी अन्य या, परमात्मा से देशता है नहीं, जे परमात्मा देशना जरूरी क्यों है, चारे पासे, इस करके, तांके साड़ा विभार, सारे जीवन प्रतीचंगा हो जाए, इस लोड एवे, जे मैंनो दुकान ते बैठे हैं, बन्दा कोई आया, मेरा ग्राक ते, जे मैंनो रवदारूप समझ लिया, मैं ठकी नहीं करसा था, बेहिमानी नहीं कर सकता, मेरा लोका नाल भी बहार शुद्ध हो जा भी, मैंनो भी बहार कर दिया, जिरा ये नाम देव देने हैं, कि कुत्ता रोटी ले गया, सुक्की, ते ओ पिछे ले के ओधा थूठा ते ओ पिछे दावड़या जानदा है, पर आंजी सुकी रोटी ना खाया होजे, भाई एक गल होई होई जा ना होई होई, एक प्रेजना देन दी गल है, कि पाई तो आनू सारे पास से प् जान देन दी गली चड़ो, एक कुत्ते नो भी राबदा रूप जानना है, कि पाई ओ तेरी सेवा मैं का देना, तू ते परमेशर जी आया सी मेरे को, ते मैं तेरी सेवा ही नी कर सके, तू सुकी रोटी ले गया, तू सुकी रोटी क्यों खावे, एक समझाइश है बहुत कि अधरोडी क्ते है, कि असी सेवा वारी ता गाली चांदी उड़ो, सेवा साड़ी जड़ी नकली है, जे असी सेवा कोई पैसा लाने या, ओदे पिछ्वे बहुता बेइमानी दा पैसा हुनता है। ऐसा है कि सारे बेइमान आशे, सारे बेइमाने किर्दी विहान मातमा जेड़ा है उनना दा फाल कई गुणा देंदा है परंतु जेड़ा बेइमानी दा है को दे नाल कोई साड़ा जीवन सुधार नहीं होवेगा बलके विगार होवेगा को तार्मिकता प्राप्त नहीं होवेगी अतार्मिकता प्राप्त होवेगी को यसी के ये गुरु सा सच्छे पात्षा महराज केंदे ने अखी बजों विखना अखा तो बगैर विखना अखा दे जेड़े विशय ने जेड़े विकार बन चुके ने उन विशय नू छटके सारी कुदृत नू परमेशर दा रूप करके विखना केंदे ए करना पवेगा विन कन्ना सुनना जेड रास नू छटके इस रास्दा निशेद करके फिर सुनना ओ कदम हो वेगा पहला गालसी कार चुकियां जदों असी इस पास्यों टोट जावांगे ताम फिर साड़ा मान इक कुई हो वेगा अच्छियां गला सुनियां जान उन एक चीज ए भी समझा लेती आज एड़े लो कि अशे लोक भी संग के जेड़े केंदे बोलना ही कुछ नी ही विनो बाबा अब भी बोल दे कुछ नी से मोन नहीं हो गया महातमा इते अशेद कुछ लोडी नहीं है कनना तो बेंदा सुनना जड़ा है और की है कि काननू जड़ा रास आंदा पहड़े बचना नू सुन उसता निशेर कर दिता जाए परंतु लोका नाल गलबात भी किती जाए लोका दी सुनी भी जाए जब लग दुनिया रही है नानक किछ सुनी है किछ कही है परमात्माने कान दिते हैं सुनन वासे दिते ने परमात्माने जेबा दिती है बोलन वासे दिती है परमातवान अखा दितिया ने देखन वासे दितिया ने बास सिर्फ इतना है कि ए अखा अच्छा वेकन एक कन अच्छा सुन ए जीव अच्छा बोले तो गुरु साब अगली गाल कर दिने जीव बाद जो बोलना यहूं जीवत मरना जीव यह बादों बोलगा्टों गोले ना जीवें जबान माला बोल धीयैं विवाद कर दिया तर्क कर दिया लोखण न चकर दिया बुरा बचन बोल धीयै दूर बचन बोल धीयैं कहेंदे इस परवर्ति जेटी एदीव चाडिι जुबान दी बन चुकी है ना जीव दी बन ऐस परवर्थिनूं यंतरिश करना है, इनू काभू कर लएना है, जीवए माज़ों बोलना, यू जीवत मरना, यू जीवत मरना, आ इन्दिया सख़ा का मैं, ऐस दिके ना जीवदया मर जाहिदा है, wizard inasm nut जाहिदा, जीवदया मर जाहिदा की है, दिखो ना ता बचन वालों स मरना प्या है, जेडा जिसनों से जीवन समझ ले आसी, कि मारा बोलना, मारा सुनना, मारा दिखना, मंदा दिखना, इसनों से जीवन समझ ले आसी, इस जीवन वलो मरना पवेगा, क्योंकि ए जीवन है, जिसने सानु मौत दे बंदन मिच लेंदा हुए, और जेडा मौत दा प ना पता है कि नाल कोई नी जानि, परनतु असे सोचने कई पुषना नी पूझी कत्र कर जीक्त हग उसमस्या की है कि जेड़े साने बच्चे ने उन्हानों हत्भ पैर नहीं दिते हन, उन्हानों विवेक भी दिता है, हैंडिकेप्ट बच्चा होई तो होर गल है, प्रन्तु जिस बच्च उन्हों परमेशर ने साबत सूर्थ करके संसार्दे में पिज्या होया है, वो कमकाज करेगा, वो अपनी किर्थकमाई करन जोगा है, एक सीमा स्ता के साध अधियों उमर भी इतनी है, खाने ते कंट्रोल लग जाना है, हाली हाली हार चीज ते कंट्रोल लग जाना है, और पैसा बंद न बन जाना है साधे बास से, क्योंके बच्चियां दा त्यान, साधे वारिसां दा त्यान जड़ा है, वो साधे मायावल होनी है, ते किते न कित दे गुजरान वास्ते नेकमाई करके और इनाल जीवन दा निर्वा करने ता ए बंदन माया नहीं बन दी जनों माया बंदन बन जन दी है उससे विले खराब है कोई वस्तु संसार देविच एक ये दसंती गाला है गुरु अंगर देव सच्छे पात्षया महराज दी संसार व इस तरी के नाप एगया है के साधियां इंद्रियां सारियां इसने पठका दीतियां ने ए इंद्रियावी नियंतरन जेडा के तागना पैरी तागना अथी ओदे उच्वी दस्या सी मन का सूत गलोब है जेवा सूत कूड अखी सूत को वेखना परत्रिया बन गुरु साभ इंद्रियां प्रिष्ण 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 इंद्रियां इंद्रियां प्रिष्ण इंद्रियां प्रिष्ण कि जाप बानी में चुपा चुपना हो भी जे लाए रहा लिफ्तार शुरू ची निखेद कर देता है कि एदा कुछ लाब नहीं है इनकर्म कानदा एदे तो कुछ प्राप्ती होनवाली नहीं है और सत्गुरु सचे पात्षा ते कहने ने जवान परमेश्र ने बोलनवा से द परमेश्र ने बोलन दी, सुनन दी, वेखन दी समर्था देती है, उन इजनी समर्था है, इस दी मनोख जड़ा है, ओ सादवर्तों करे होन सादवर्तों दी की लोड है, लोड एवे कि मानवी समाज दे विच विवस्ता ब$य रहे, विवस्ता ना गडबड होए, बुरा वे बेखना कल नो मेरी नो बेखेगा, ओधे ना चगड़ेते विवाद समाज मेंच पैदा होनगे, ओधे विच्छ मानुवता नुक्सान होएगा, एक अनुशासित, एक सदाचार्क मानुवता बन नी सकती, जे कर प्रविर्तियानों काबू ने कीता जन्द, जे इंद्रियानों काबू कर ले ने, ये जिउंदे मर गया, साड़ा कैसे वल माराते आनी नहीं है, इसकर के विखन ते कोई नुक्सान ही नहीं, पाई वीर सिंग दी एक कवता है, के अक्षियो विखना की है उना था, हाँ, तक्दया तक्दया थको ना, ए जगत तमासा जम जम तक्को, अक्षियो विखना, विखना कर्म तो हड़ा, कौन कहे तुसी तक्को ना, तो ए अक्षाजिया ने, ए प्रमात्मा ने आपने दर्शन करान वासे दितिया ने, इसकर के विखना ता जरूरी है, प्रन्तु ओ विखना जेस्ते नाल समाज विच विच विगाड पैदा हुए, जेस्ते नाल समाज चित विगाड पैदा हुए, जेस्ते नाल समाज अंता करन अशुद हो जावे, ऐसा विखना, ऐसा सुनना, ऐसा बोलना, ऐसा सपरश, ए सारा कुछ जदो बंदा वर्जित कर लेंदा है आपने अंतर विच, ता उस विले ओ जियोंदिया समझो मर गया है ओ जेस्ते नाल जड़ा है यू बंदा फिर साद जीवन दी प्राप्ते करते है, साद जीवन हो है जिठे जीवन दी कौन्टीनूटी दी समझ आ जा जा दिये, जदों बंदों एसे समझ आ जा जावे, कि जीवन के खत्म ही नहीं स ausge surda मौद्द पै खटम हो गया, साद जीव यूठी खतम हो झाखे chapters कि जीवन खतम नहीं हूएगा. किणका Joelُ खत्म की ओणे, mean इते जित्हों निकली हो ते समाज नहनेए जा है, खत्म कुछ हो डहा ही नही है. और यह कि एक खत्म हो ऑन दा पैłe है ऐसा दे ते, जीवन दी समझी कोई नहीं समझ है. जीवन समझ लिया के शरीर दा आउना ते जाना इतना ही जीवन है जीवन इतना नहीं है जीवन साथा तदों में सी जदों इस शरीर नहीं सी तो जीवन तदों में होगा जदों एक काया एक काया नहीं होगी तो जदों काया कोई भी नहीं मिलेगी जीवन ओदोवी रहन है जिस दिन ए समझ आ जागी ताँ उस विले समझ आ जागा कि काया दे बंदन में नहीं पहना सारे विकार जीवन नूँ क्यों गरसे हो एने क्योंकि काया दे बंदन में चाँ काया दे सुखा दे बंदन में चाँ ते जे इस असूल काल खाय के चत्थों दे नानकरा पछाने से, इस समझ आजे, संसार विचाया, परमेशर ने साबद काया दिती है, इते अपना कर्म दा निर्वा, अच्छे तरीके ना करने, मनुखता दी सेवा दी करने, अपना परिवारी पारने, अपने आपनों भी ठीक रखने, एक आधर्शिक इनसान बनके रहना, जनू ए समझ आजागा, जीवन दी समझ आजागी, जीवन की चीज है, इसनू समझ नाई, जीवत मरो, मरो फुन जीवो, मरो फुन जीवो है की है, वाशना मलो मर जाओ, जीवन दी समझ आजागी, तो हनू पता रख जाएगा, मौत तो ए बिशे जड़ा है इस पावदियां पंक्तियां जडियां ने बानी दे वेचे बहुत ने जियूंदे अमर्न दी जाज सिखा ही है और ए दसे है जियूंदे अमर्ना ए नहीं सन्यास ले देना जिएंदा मरना ए नहीं के पहाड़ा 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 केलाश शिड़ा है मांट एवरेस तों कोई 2000 फुट तों भी नीवा है एवरेस उची चुटी है केलाश शिड़ा है कोई 200 फुट नीवा है पर केलाश शिड़ा है कोई 200 फुट नीवा है पर केलाश शिड़ा है बंदा नहीं जा सकता कि यू हों दिये, जदो गुरु नानकदेवजी जी के इस सद्ध हैरान हुई तू कुमे आ गए थी, असी ता साधना किती हुई है, इस सद्ध करके आगे तू की में आ गए, तो गुरु सब्साब ने कहा, मैं थै शबदी शक्ति आ गया, ओ सिद्ध जिन्नकुल, इतनी शक्त पानी तो बिना रहसा देया, जान दें पुछदेने गुरु नानक देव जी नू, मात लोक विच क्या वरता रहा है, तो उसे दुनिया वलों मारी गए, तो दुनिया दी क्यों चिंता करनी है, जे दुनिया दी तो हनु चिंता है ता मतलों तुई जिव दें मरे नहीं हो, वले के टोंग कीता है, तो गुरु साब जी ने ए संसार वलों चिंता टोंगी टोंगी मरना है न, इस दा निशेद कर देता, उनना क्या इस संसार नू चड़न दी लोडने है, जे विच रहके अपना इंद्रियावी नियंत्रन प्रापत करना अपने आपते, और ओ दे नाल फिर अच्छा कर्म करना, मनुखता इसेवा करनी कैने ए जीवन दे आ मरना है, अब इमान शड़ना, अंकार शड़ना, सारे नाल प्यार वाला निंचा वाला बड़ता करना, इ 1970 आ मरना एंद्रन आपने पनक्र जन्म नहीं बिच दॉन प्रापत नहीं करेगा, जिदे विच इंद्रियां दे विश्या मेंच गलतान होया है। अशी बहुत दनवाद वाहिगरुजी का खाल्चा है। दनवाद सर, जीवत मरो डाइंग इन बलेस दी गालकारे सी उल्ट भाई, जीवत मर जा गया। जीवत माया तो मोक्ष जा मुक्ती इस जीवन विच धर्कती होते, मनुक्षी सबंदा द्वारा, चंगे सबंदा द्वारा प्रापत किती जा सकती है। तो केंदेने के जिन्दगी दा उच्टम शिकर परम पुर्शार्थ है। और इस तक मोच्चन दा सादन जीड़ा ओ धर्म है। केड़ा धर्म जीड़ा संतोख ते देया ते अधारत धर्म, जीड़ा मनुक्षी सबंदा वाला धर्म है। केंदेने बलहारी कुदरत वस्या दी गाल कीती। कुदरत जमें अपने आपनों डिस्पले कर रही है। मनुक्षी नु यही के आगया है के तुम ही अपने आपनों डिस्पले कर जिस नियम नाल कुदरत अपने आपनों डिस्पले कर रही है। पत जड़ ते बसंत दी गल एक उदरत दा प्रमात्मा दा एक नियम है डिवाइन लाओ है पत जड़ नू दुख दा प्रतीक है और बसंत सुख दा प्रतीक है जेमें कुदरत विच बसंत ते पत जड़ ने मनुख दे अंदर भी बसंत ते पत जड़ ने फरक इतने है के बार दब संत पत जड़ जड़ है, वो किसे नियम विचने, पर हुकम विचने, पर साड़े अंदर असी कोई नियम निर्धारत नहीं कार सकते, इससे लिए सब कुछ जड़ है, वो असी दुनिया नो करूप करन वाली गाल है, इस तरी दे मोक्ष लेए, किसे विदवान ने, डाक् मां उतनी वड़ी दे गहरी मुक्ती, उतनी वश मुक्ती दे नेड़े पहुँच जान दिया, उतनी वपरमात्मा दे नेड़े पहुच जान दिया, और जदों मैं वड़ी मां दी गाल कीती है, तो इस दा भाव है कि अपनी उलाद दी, अपने बच्चे दी एक अदर्शक परवरिश, एक चंगी परवरिश जेड़ी है, मैं नो लगदा है कि वो इस तनी दा जीवन मुक्त होई है, कि एक चंगी मां बनके अपने बच्चे नो अदर्श सिखाए तांकि वो समाज नो और इस पूरी दुनिया नो होर खुब सूरत बनाए, जेड़ी गालो, जब जी इस दुनिया नो होर खुब सूरत बनान विच सदा मन विच चाओ रवे, तो एक जीवन मुक्ती दी जेड़ी गाल, किती कि एक करम योगी दी गाल राक साम ने किती, करम योगी बनन दी ताकीद है, बानी दे विच, और करम योग दा सबंद हथा पैरा नाल सिरफ नहीं है, सुरत नाल विच चेतन नाल विच रोहानियत नाल विच और करम योगी दे दो टीचे हों देने, पहला अपने आपनों सुदारना और दूसरा फिर सरबात दा भला, यूनिवरसल वेलफेर, एन यूनिवरसल कंसरन, क्योंकि ये मंदे बानी मंदी है कि जरूरत है दिव दृ दूर दृष्टी दी, दूर दृष्टी दी, विजन दी, और जेकर तो अडे विच विजन है, तो फिर शिकस्त विचों मी जेडिया उफते निकल दी है, तो ए जीमन मुक्त दा आज दा ये विश्य जी, तो कालसी सवेरे ग्यारा मुझे फिर मिलांगे, भूलना चुका द प्रिंदल झे और जीमन मुक्याओा।